Hey guys, welcome back to my channel canvas art school. अगर आप भगवान शिव जी को ड्रॉ करने जा रहे हैं तो एकदम सही वीडियो पे आए हो। इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ भगवान शिव जी को आप ए फोर साइज़ की शीट में कैसे आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो एकदम बेसिक एंड इजी तरीके से। इसमें आपकी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है क्योंकि मैं दिखाने वाली हूँ grid मेथड से। ये एकदम इजी मेथड है outline drawing का। मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाली हूँ, इसलिए वीडियो पूरी देखना, कहीं पर भी स्किप मत करना। पहले मैं बता देती हूँ, मैं इसके लिए मैंने ली है एक pastel paper जो कि ए फोर साइज़ का है, और चाहिए टू बी pencil और मेजरमेंट के लिए एक scale. वीडियो अच्छे से देखना ताकि आप भी मेरे साथ कर सको। और ये रेफरेंस जो देख रहे हो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इसका लिंक। अब क्या करना है, अब एक ऐप इंस्टॉल करना है। प्ले स्टोर में जाकर टाइप करना है drawing grid for the artist. आप देख पा रहे हो ये वो ऐप है, मेरी ऑलरेडी इंस्टॉल है, मैं इसलिए ओपन कर लूँगी इसको। ओपन हो गया है। अब क्या करना है, ऊपर राइट साइड में एक फोल्डर है, उसको क्लिक करने के बाद एक डायलॉग बॉक्स आएगा। इसमें दो ऑप्शन है, ऊपर हॉरिजॉन्टल और पोर्ट्रेट है। मैं चूँकि एक लंबाई में कर रही हूँ इसलिए मैं पोर्ट्रेट को सिलेक्ट कर लूँगी, और मेरी पेज का साइज़ भी ए फोर है इसलिए मैं ए फोर साइज़ का सिलेक्ट कर लूँगी। उसके बाद नीचे मिडिल में जो ब्लू कलर की बटन है उसको क्लिक करके Refference picture को मैं सिलेक्ट कर लूँगी और उसको जितनी ज़रूरत है उतनी रख कर क्रॉप कर दूँगी। ऊपर क्रॉप बटन है उसको क्लिक करके मैं क्रॉप कर दूंगी। अब आप क्लियरली देख पा रहे हो कि ग्रिड आ गया है। अब क्या करना है, ऊपर जो दो ऑप्शन है रेडियल और डायगोनल, उन दोनों ऑप्शन को हमें ऑफ रखना है। आप चाहे तो ऑन रख सकते हो पर मैं यहाँ ऑफ रख रही हूँ। अब चलती हूँ नेक्स्ट चीज़ में। लेफ्ट साइड पर ऊपर एक बटन है, उसको क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा सिलेक्ट वन सेल। इसमें है थर्टी एम एम, उसको हम चेंज करके ट्वेंटी एम एम कर देंगे। ट्वेंटी एम एम यानी टू सेंटीमीटर। सेम यही ग्रेड हमें अपनी शीट पर करना है। हमारे drawing शीट पर जो चारों साइड है उस पर टू टू सेंटीमीटर छोड़ छोड़ कर हमें मार्क करना है। प्रोसेस एकदम सिंपल है, बस आपको टू का टेबल पढ़ना है और मार्क करते जाना है। Like two four six eight ऐसे करते हुए ट्वेंटी तक जाना है और साइड में लेफ्ट और राइट साइड में थर्टी तक जाना है। क्योंकि हम पोर्ट्रेट में कर रहे हैं इसलिए लेफ्ट और राइट साइड थोड़ा लंबा होता है।
मार्क हो जाने के बाद इसको सिंपली मैच कर देना है scale की हेल्प से, मतलब ऊपर और नीचे जो मार्क है उसको मैच करते हुए scale से लाइन खींच देना है। सिंपली ही वैसे ही लेफ्ट से राइट तक लाइन खींच देना है उसको मैच करके। अब देख सकते हो कि इस तरह हम ग्रिड बना ली है। अब एकदम लास्ट चीज़ बचा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप रेफरेंस इमेज को फॉलो करोगे तो अब देखना या ऊपर और लेफ्ट साइड में नंबरिंग की हुई है। इसी तरह हम अपने शीट पर भी नंबरिंग कर लेंगे। ऊपर वाली साइड पर हमें वन से लेके टेन तक नंबरिंग करना है और ऊपर से नीचे तक यानी लेफ्ट साइड में हमें वन से लेके फिफ्टीन तक मार्क करना है। बेसिकली ये लेवल नंबर होता है जिसकी हेल्प से हमें कौन सा पार्ट drawing का कौन सा पार्ट कौन सी ग्रिड में होता है वो फाइंड करने में हेल्प करती है। एंड गाइज मैं आपको एक एग्जांपल देके बता देती हूँ ये लेवल नंबर कैसे हेल्प करता है आपको drawing का कौन सा पार्ट कौन सी ग्रिड में है उसको फाइंड करने में। तो अभी ये drawing मुझे आई से स्टार्ट करनी है, तो मुझे फाइंड करना है ये आई आ, कौन से ग्रिड पर है। तो आप देख सकते हो ऊपर से ये पाँच नंबर और लेफ्ट से सिक्स नंबर पे है, यानी इस ग्रिड में इस ग्रिड में स्टार्ट हो रहा है। सेम इसी चीज़ को हमें अपनी शीट पर भी फाइंड करना है। तो ऊपर से पाँच नंबर ग्रिड पर है और लेफ्ट से सिक्स नंबर है, तो इस ग्रिड पर इसी ब्लॉक से हमें I start करना है। बस इसी तरह हमें पूरी drawing का आउटलाइन बनाना है। इसी तरह हमें जब दूसरी आंखें करना है उसको फाइंड करना है कौन से ग्रिड पर है। ऊपर आप देख सकते हो कि ये सात नंबर पे ऊपर से सात नंबर और लेफ्ट से ये सिक्स नंबर पर है। उसको शीट पर फाइंड करना है। शीट पर ये ऊपर से सेवन और लेफ्ट से सिक्स, इस ग्रिड से दूसरी आंखें करना है। तो अभी क्या करना है, अभी एकदम लास्ट चीज़ बचा है। आपकी जो रेफरेंस इमेज की ग्रिड है फ़ोन पर, उसको हमारी शीट की जो ग्रिड है उससे मैच करना है। दोनों का ग्रिड इक्वल कर देना है ताकि आप एकदम परफेक्ट आउटलाइन बना सको।
तो बस आप अपना आउटलाइन जल्दी से बना लेना है इमेज की हेल्प से। आप सिंपली किसी एक पॉइंट से स्टार्ट कर लो, कोई भी पॉइंट से आप स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैं आई से स्टार्ट कर रही हूँ। बस इसी तरह एक एक बॉक्स करते जाओ, एक एक ग्रिड करते हुए। आ, पहले एक ग्रिड कंप्लीट करो, फिर दूसरा ग्रिड पकड़ना, इसी तरह drawing को करते जाओ।
इसे आप काफ़ी इजीली outline drawing कर पाओगे।
और एक बात आपको समझना है कि रेफरेंस इमेज को आप जितनी अच्छी तरह से ऑब्जर्व कर पाओगे, आपकी outline drawing भी उतनी अच्छी होगी और काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट बनेगा। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। मैं एकदम सिंपल और इजी तरीके से आपको समझने की कोशिश की है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एकदम सिंपल और इजी तरीके से एकदम स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश की है। फिर भी आपको समझने में कोई दिक्कत आई हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। आपके कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। तो गाइस, ये drawing का पार्ट वन है जिसमें हमें महादेव शिव जी को कैसे ग्रिड मेथड से outline drawing करना है वो हाँ, इस वीडियो में मैंने दिखाई है। पार्ट टू बहुत जल्द आने वाली है और पार्ट टू में मैंने महादेव शिव जी को कैसे ऑयल पेस्टल से कलर करना है वो मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाली हूँ। तो इसके लिए चैनल पर बने रहना। आ, कोई नए हो तो सब्सक्राइब करना ताकि वीडियो की हर अपडेट आपको मिल सके। drawing पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और दूसरों को भी शेयर करना ताकि औरों भी कर सके। और जो भी कोई इंटरेस्टेड हो मेरे साथ ये drawing करने की, उसके लिए मैंने रेफरेंस इमेज की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आ, सिर्फ ये शिव जी का drawing ही नहीं, आप कोई भी रेफरेंस इमेज का outline drawing कर सकते हो, मेथड सेम है। इसे ग्रिड मेथड को यूज़ करते हुए आप कोई भी इमेज का drawing की लेआउट आप बना सकते हो। और गाइस, सेकेंड पार्ट मैं बहुत जल्द अपलोड करने वाली हूँ जिसमें मैंने शिव भगवान शिव जी को कैसे ऑयल पेस्टल से स्टेप बाय स्टेप कलर करना है वो मैं सिखाऊंगी। तो गाइस, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप ये drawing देखते रहो और सीखते रहो कि कैसे outline drawing को करना है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइस, मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you for watching my video.